एक समय की बात है जब एक छोटे से गांव में एक नई कार बनी थी। यह नई कार अपनी अद्वितीयता और शैली के लिए पहचानी जा रही थी। कार को rudi नाम दिया गया था क्योंकि इसमें ज़िंदगी को रूढ़ी तरीके से निभाने की क्षमता थी। rudi गांव वालों के लिए एक साथी बन गई थी। यह गांव के लोगों को बाजार जाने, सफ़र करने और विभिन्न स्थानों की खोज करने का एक नया तरीका प्रदान कर रही थी। rudi ने गांव वालों को सिखाया कि सही समय पर तकनीकी धाराओं का सही से उपयोग करना कैसे उन्हें बेहतर बना सकता है। यह भी बताया कि स्वच्छता और सुरक्षा का ध्यान रखना जीवन को कैसे सुरक्षित और स्वस्थ बना सकता है। जब rudi गांव के स्कूल के बच्चों को स्कूल ले पहुंचाने में मदद करने लगी तो गांव वाले उसे एक अद्भुत और सहायक मित्र मान गए। rudi ने गांव में साहस और सामूहिकता की भावना फैलाई और उसने गांव को एक नए दौर में ले जाने में मदद की। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में आने वाली कठिनाइयों को आत्मसमर्पण और सकारात्मक दृष्टिकोण से निभाना चाहिए। कहानी में rudi की भूमिका दिखाती है कि हर व्यक्ति अपने क्षमताओं का सही तरीके से उपयोग करके और अपने समुदाय के लाभ के लिए कैसे योजना बना सकता है।